दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Anup पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ वन रक्षक भर्ती के बारे में, यानी कि छत्तीसगढ़ Forest Guard की जो वैकेंसी थी उसके बारे में। दोस्तों, अभी आज जो है एक नोटिस डाला गया है छत्तीसगढ़ वन विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि छत्तीसगढ़ Forest Guard की वैकेंसी को लेकर है कि, कि जो टोटल फॉर्म फिलअप हुए थे दिसंबर और जनवरी के महीने में, तो उनमें जो है छटनी की गई है, जो फॉर्म सेलेक्ट किए गए हैं और जो रिजेक्ट किए गए हैं। तो जो रिजेक्ट किए गए हैं फॉर्म, उसके सामने उसका कारण भी दिया गया है कि आपका फॉर्म किस कारण से रिजेक्ट किया गया है। तो अगर आप देखना चाहते हैं तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर आप देख सकते हैं, और हाँ, आप जो है उस पर दावा आपत्ति भी कर सकते हैं। आपके नाम के सामने लिखा होगा कि आपका फॉर्म किस कारण से रिजेक्ट हुआ है, तो आप उस कारण से अगर संतुष्ट नहीं हैं तो आप इसके खिलाफ दावा आपत्ति कर सकते हैं। और ये दावा आपत्ति आप 23 अप्रैल से 7 मई के बीच में आप कर सकते हैं, यानी कि 15 दिन का समय आपको दिया गया है कि अगर आपका फॉर्म किसी कारण से रिजेक्ट किया गया है और आपको वो कारण वैध नहीं लगता तो आप उसके खिलाफ दावा आपत्ति कर सकते हैं, और 7 तारीख के बाद आप इसमें कुछ नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए आप जल्दी से जाकर चेक कीजिए कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट। और अगर आपको लगता है कि रिजेक्ट का कारण सही नहीं है तो आप इसके खिलाफ दावा आपत्ति कर दीजिए। और हाँ, अगर आप छत्तीसगढ़ Forest Guard की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे द्वारा मॉडल टेस्ट पेपर बनाया गया है, ठीक है। ये मॉडल टेस्ट पेपर आपको सौ रुपये में दस टेस्ट पेपर आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। सौ रुपये में दस टेस्ट पेपर आपको मिलेंगे, जो कि आप अगर आप लेना चाहते हैं तो आप nine three nine nine seven nine zero nine nine six इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करके मात्र सौ रुपये पे दस टेस्ट पेपर ले सकते हैं, ठीक है। और ये टेस्ट पेपर आप जो है व्हाट्सएप पे आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में मिलेंगे। और हाँ, ये टेस्ट पेपर केवल हिंदी मीडियम में उपलब्ध है। अगर आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो ये पेपर आपके लिए नहीं है, ठीक है। केवल हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए ही ये पेपर बनाया गया है। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।